Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. तो जैसा कि आपको पता है कि UPPCS आयोग ने अपना 2023 का कैलेंडर जारी कर दिया है, जिसमें एक हमारी जो मुख्य परीक्षा होती है UPPCS का एग्ज़ाम, जिसका प्री का एग्ज़ाम हमारा 14 मई को होना है। तो 14 मई तक के लिए हमारी क्या-क्या तैयारी होनी चाहिए, किस तरह की बुक लिस्ट होनी चाहिए, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक जिनसे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो हमें सबसे ज़्यादा मार्क्स दिला सकते हैं, उन टॉपिक को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सेल्फ स्टडी के माध्यम से कैसे इन टॉपिक को कवर किया जा सकता है जिससे एक्स्ट्रा चीज़ों की ज़रूरत ना पड़े, तो वो सभी चीज़ें यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो होती है कोई भी तैयारी शुरू करने के पहले उसका प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करना। तो UPPCS में भी 10 साल के प्रीवियस पेपर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और ये इतना ज़्यादा रोल प्ले करते हैं कि आपकी 50% तैयारी जो है प्रीवियस ईयर पेपर से होनी चाहिए। और इस तरह नहीं कि केवल प्रीवियस ईयर में जो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसके आंसर आप याद कर लें, वो जो टॉपिक पूछा गया है वो टॉपिक आप किसी बुक से अलग से जाके पढ़ें तो इससे ज़्यादा अच्छी हेल्प मिलती है। दोबारा फिर से अगर उसी टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो वो हमारा क्वेश्चन सही हो जाता है। और ये बिल्कुल फिक्स होता है कि जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं अक्सर हर बार उन टॉपिक से क्वेश्चन UPPCS, अ, पुटअप करता है। तो 10 साल के पेपर सॉल्व करना है, इसको आप किसी भी जो पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं, चाहे यूथ पब्लिकेशन की या फिर दृष्टि आईएएस की आती है बुक, 10 साल की, 10 साल का पेपर जिसमें दिया होता है उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। हर संडे संडे एक पेपर सॉल्व करें तो हो जाएगा। या फिर अगर आपके पास, अ, बुक अवेलेबल नहीं है तो यूट्यूब चैनल पे भी देख सकते हैं, किसी भी चैनल पे जाके आप प्रीवियस ईयर पेपर जो है एक एक साल का करके वहाँ पे, वहाँ से कवर कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर के अलावा टेस्ट सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है जो UPPCS के लिए, प्री के एग्जाम के लिए खासकर टेस्ट सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आप कहीं से भी परचेज कर सकते हैं, Breaktime Classes की भी ले सकते हैं, उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं वो सब हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। आप किसी भी संस्थान से टेस्ट सीरीज़ ले सकते हैं जिसमें एक्सप्लेन्ड आंसर की हो, पूरा अच्छे से आपका जो, अ, टॉपिक है वो कवर हो जाए और जो क्वेश्चन का लेवल है वो स्टैंडर्ड बना रहे उसका, UPPCS के लेवल पर ही वो क्वेश्चन हो और ये जो लेवल है वो बहुत कम ना हो, बहुत ज़्यादा भी ना हो, यूपीएससी का लेवल ना बन जाए, क्योंकि इसमें जो है ज़्यादा फैक्ट पूछे जाते हैं और यूपीएससी की तरह अगर पेपर बन जाता है तो ज़्यादा फैक्ट नहीं रह जाते, उसमें कॉन्सेप्ट ज़्यादा आ जाते हैं, जो कि UPPCS में नहीं होता है ऐसा। तो थोड़ा सा, अ, फैक्ट लेके चलना है, अगर स्टेटमेंट भी पूछा जाता है UPPCS में तो भी उसमें फैक्ट घुसा दिया जाता है, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो फैक्ट बेस्ड जो है, अ, टेस्ट सीरीज़ होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री में modern history से आप स्पेक्ट्रम वाली बुक जो है कवर कर सकते हैं, जिसमें सभी चीज़ें स्टार्टिंग से लास्ट तक नहीं पढ़ना है, क्योंकि मोटी सी बुक होती है, छोटी सी, और बहुत बोरिंग लग सकती है पढ़ने में। कहानी की तरह बीच-बीच में आप उसको पढ़ते रहिए। कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं जो ज़रूर पढ़ने होते हैं उससे, जो कि जैसे स्वतंत्रता संग्राम वाला जो चैप्टर है, स्वतंत्रता संग्राम से लेके पूरा लास्ट तक, तो ये चीज़ें जो है स्पेक्ट्रम से कवर करिए, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। एस के पांडे की बुक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दोनों में से कोई एक ही आप ले सकते हैं। एस के पांडे में फैक्ट ज़्यादा दिए हुए हैं, स्पेक्ट्रम में फैक्ट कम है लेकिन कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाता है। तो स्पेक्ट्रम जो है यूपीएससी के लिए भी काम करती है, UPPCS के लिए भी काम करती है। दोनों चैप दोनों बुक्स में, दोनों बुक्स को पढ़ने के बाद अगर आप जो भी चैप्टर दोनों बुक से पढ़ रहे हैं उसको एक बार घटना चक्र से लास्ट में ज़रूर कवर करना है, जिससे उनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो हमारे कवर हो जाएं, जिस तरह से UPPCS पूछता है।
यहाँ पे जो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, जैसे जितने भी विद्रोह पूछे जाते हैं उनके ईयर याद होने चाहिए, नेता उनकी याद होने चाहिए, जो आदिवासी विद्रोह या फिर आंदोलन होते हैं, नागरिक आंदोलन होते हैं, उनसे रिलेटेड जो ईयर हैं या फिर उनके जो नेता हैं उनके नाम पूछे जाते हैं। स्वतंत्रता संग्राम के टाइम पे जो संस्थाएँ बनी थी, जो कांग्रेस की स्थापना से पहले जो संस्थाएँ बनी थी या बाद में बनी थी, सभी संस्थाएँ बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके जो उन्नीसवीं शताब्दी में बनी थी, उन्नीसवीं शताब्दी वाली सभी जो हैं संस्थाएँ काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। उन्नीसवीं शताब्दी का मतलब है उन्नीस सौ से पहले। आगे बात करेंगे महत्वपूर्ण घटनाओं का कालक्रम। जितनी भी घटनाएं 1900 से लेके सन 1900 से लेके 1947 तक घटित हुई हैं, सबका क्रम पता होना चाहिए। और सबसे ज़्यादा क्रम किसका पता होना चाहिए, तो जो 1940 से 1950 की घटनाएं थी, जैसे 1941, 42, 43, 44 में जो चीज़ें घटित हुई थी, एक साल के अंतर ही जो अलग-अलग महीने होते हैं उसमें जो घटनाएं घटित हुई थी, उनका जो है घटनाक्रम, उनका ईयर, उनकी डेट सहित आपको मंथ कम से कम याद होना चाहिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे चलेंगे एंशिएंट हिस्ट्री की तरफ। तो कभी एंशिएंट हिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कभी मिडिवल से ज़्यादा पूछे जाते हैं। पिछली बार जो है मिडिवल से ज़्यादा पूछ लिए गए थे, तो उसी क्रम में आपको चलना है। एंशिएंट मिडिवल अपने आप से कवर कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा मॉडर्न से पूछे जाते हैं और कभी एंशिएंट से ज़्यादा, कभी मिडिवल से ज़्यादा ले लिए जाते हैं। पूरा अगर बात करें सभी सब्जेक्ट की तो हिस्ट्री के ही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा रहते हैं। इसमें 16 महाजनपदों के क्वेश्चन आते हैं। सभी चीज़ें 16 महाजनपदों के बारे में, वो किस एरिया में थे उस टाइम पे, या फिर उनकी राजधानी क्या थी, कोई विशेष महाजनपद है उसकी विशेषता क्या है, कौन सा दक्षिण भारत में था, कौन सा किस नदी के किनारे था, तो ये भी सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में जो भी प्रमुख स्थान है इससे रिलेटेड, वहाँ पे अगर कोई तीर्थंकर पूछा गया ये किस स्थान से संबंधित है, अगर यूपी के हैं वो तो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि यूपी में कौन से स्थान से कौन से तीर्थंकर संबंधित हैं। नेक्स्ट बात करेंगे दक्षिण भारत का इतिहास पूरा अच्छे से कवर होना चाहिए। दक्षिण भारत में खास करके जो बहुत सारी पुस्तकें लिखी गई हैं दक्षिण भारत में, तो वो पुस्तकें बहुत एग्जाम में पूछी जाती हैं, मैचिंग में पूछी जाती हैं, या फिर उनके लेखक के नाम भी पूछे जाते हैं। मौर्य काल की बात करें तो मौर्य काल पूरा बहुत अच्छे से डीपली कवर होना चाहिए, खास करके अशोक वाला चैप्टर। अशोक में सभी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने भी शिलालेख या फिर जो चीज़ उसमें लिखी है सभी चीज़ें इसमें कवर होनी चाहिए मौर्य काल में। संस्कृति से ही क्वेश्चन ज़्यादा आता है। एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें तो जो कल्चर वाला पार्ट है उससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किस तरह से क्या होता था उस टाइम पे, कल्चर कैसा था, या फिर किसे क्या कहते थे। दक्षिण भारत का अगर कोई एक प्रमुख शब्द होता है उस शब्द को उस टाइम पे क्या कहते थे, उसका मतलब क्या होता था, तो ये चीज़ें इसमें पूछी जाती हैं, जो कि एस के पांडे में आपको मिल जाएंगी। और जो एंशिएंट हिस्ट्री वाली सीरीज चलेगी उसमें भी सभी चीज़ें कवर हो जाएंगी। स्पेक्ट्रम वाली सीरीज भी चल रही है, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पूरा जो है सीरीज बना दी जाएगी। नेक्स्ट बात करेंगे मेडिवल हिस्ट्री की, तो किरण पब्लिकेशन से मेडिवल हिस्ट्री में अच्छी खासी चीज़ें जो है फैक्ट मिल जाते हैं किरण पब्लिकेशन में। इसके अलावा एस के पांडे में भी फैक्ट काफ़ी कवर किए गए हैं। लास्ट में घटनाचक्र सॉल्व करना ही है। कोई भी चैप्टर आप किसी भी बुक से कवर कर रहे हैं उसके बाद उनसे रिलेटेड क्वेश्चन घटनाचक्र से सॉल्व करने हैं।
सल्तनत काल से इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है प्रशासन से संबंधित, किस तरह का प्रशासन था, कौन कौन सी पुस्तकें जो बड़े बड़े नाम होते थे मुस्लिम वाले, मुस्लिम पुस्तकों के, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैचिंग में आते हैं ऐसे क्वेश्चन कि लेखक के नाम को मैच करिए। और इसमें क्रम पूछा जाता है सल्तनत काल का जो राजा महाराजा थे, जो छोटे छोटे राजा थे, जो छोटे छोटे सुल्तान होते थे, उनका क्रम पूछा जाता है। जैसे जो मेन थे उनको छोड़ के छोटे राजाओं का क्रम पूछा जाता है, और जो मेन व्यक्ति थे जैसे अलाउद्दीन खिलजी, तो इन्होंने जो जो युद्ध लड़े थे उनका युद्ध का क्रम भी पूछा जाता है कि कौन सा युद्ध किस सन में लड़ा था। तो अलाउद्दीन खिलजी के सभी युद्ध का सन याद होना चाहिए। मोहम्मद बिन तुगलक ने कौन कौन से काम किए थे, कुछ इंपॉर्टेंट काम है, पाँच छः काम है जो कि किए थे, जैसे दोआब में कर वृद्धि वगैरह या फिर राजधानी का परिवर्तन, तो ये सब कब पहले, कौन सा काम पहले किया, कौन सा बाद में किया, तो इसका क्रम पता होना चाहिए। मुगल काल की बात करें तो इसमें प्रशासन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं मुगल काल के। अकबर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं सब पता होने चाहिए। अकबर का पूरा मतलब अकबर के बारे में सब चीज़ पता होना चाहिए। इसके अलावा पुस्तकों से क्वेश्चन आता है, युद्ध का क्रम भी इसमें पूछा जाता है, बाकी राजाओं के क्रम भी इसमें पूछे जाते हैं। तो मुगल काल में सभी चीज़ें अच्छे से कवर करनी है। इसमें जो चित्रकार वगैरह होते थे, चित्रकारों के नाम, कौन सा चित्रकार किस मुगल जो राजा थे उनसे संबंधित थे, तो वो पूछा जाता है। बाबर के टाइम पर जैसे चित्रकारों का ज़्यादा कुछ नहीं था, चित्रकारी आरंभ हुई हुमायूं के टाइम पे, और ज़्यादा फली फूली किसके, तो जहांगीर के टाइम पे। तो हुमायूं से लेकर जहांगीर तक जितने भी चित्रकार हुए, कौन से राजा के टाइम पे कौन से चित्रकार थे, ये पता होना चाहिए। सूफी मतों से क्वेश्चन, सूफी सूफी जितने भी संत थे उनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कितने जो सूफी संत में जो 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 मत होते थे, जैसे सुहरावर्दिया कौन थे, नक्शबंदिया कौन थे, इनसे रिलेटेड जो बातें हैं वो पूछी जाती हैं। भक्ति काल में जितने भी जो आचार्य वगैरह हुए थे, जितने भी संत हुए थे भक्ति काल के, तुलसीदास वगैरह, रैदास, और जितने भी महाराष्ट्र के संत थे, महाराष्ट्र के संत काफ़ी पूछे जाते हैं। तो भक्ति काल में सभी संतों का क्रम पता होना चाहिए कि कौन सा जो है, कौन से संत जो है किस टाइम पे थे। अगर उस टाइम का कोई राजा है, विशेष राजा, कि कौन से सुल्तान के टाइम पे थे या फिर कौन से मुगल बादशाह के टाइम पे ये प्रमुख संत थे, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे current affair. Current affair history के बाद जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है करंट अफेयर, और करंट अफेयर अक्टूबर से, अक्टूबर 2022 से अप्रैल 2023 तक पता होना चाहिए। ये मत सोचिएगा अक्टूबर से ज़्यादा हो गया ये, क्योंकि अक्टूबर से चीज़ें पहले भी पूछी जा चुकी हैं, इतना कवर कर लेता है एग्जाम अक्टूबर से लेकर अप्रैल तक का पूरा सभी चीज़ें कवर होनी चाहिए, क्योंकि मई में एग्जाम है तो एक से चौदह मई का छोड़ देंगे तो भी चलेगा। मंथली मैगजीन जो है आप ले सकते हैं, कोई भी मैगजीन ले सकते हैं, आपको जो पसंद हो वो ले सकते हैं। बस जो लीजिए वो हमेशा लीजिए, हर बार उसको फॉलो करिए। आप पिछला भी जाके अक्टूबर से जाके ले सकते हैं, किसी भी स्टोर पर जाएंगे तो पिछली भी मैगजीन मिल जाती है, या फिर यूट्यूब वीडियो भी लगातार देखिए, मंथली मैगजीन भी देखिए, यूट्यूब वीडियो भी देखिए, किसी एक पे डिपेंड रहना सही नहीं है, ना यूट्यूब वीडियोस पे ना मंथली मैगजीन पे सिर्फ। तो दोनों यहाँ पे कवर करना है। करंट अफेयर में कहीं से भी चीज़ें मिल जाती हैं, तो ये याद रखिएगा कि आप सोच के एक पे रिलाई करके टिके रहेंगे तो UPPCS हो सकता है कहीं से भी फैक्ट पूछ लेता है। नेक्स्ट बात करेंगे यूपी स्पेशल की, यूपी स्पेशल से आप क्वेश्चन बढ़ाए जाएंगे ऐसा उम्मीद की जा रही है। जैसा कि बहुत मतलब ये चर्चाएं तेज हो गई हैं कि यूपी स्पेशल से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं और एक जो ऑप्शनल में भी झंझट फंसा हुआ है, ऑप्शनल हटाने की जो बात चल रही है, इसलिए भी यूपी स्पेशल से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएँ बढ़ गई हैं। और परीक्षा वाणी सबसे इंपॉर्टेंट होती है यूपी स्पेशल के लिए। सिर्फ परीक्षा वाणी अगर आप पूरी कवर कर लेते हैं और करंट में जो घटनाएं हो रही हैं यूपी से रिलेटेड वो भी कवर कर लेते हैं तो काफ़ी हद तक यूपी से चीज़ें जो है कवर हो जाती हैं, इनसे बाहर क्वेश्चन नहीं आता है। यूपी की हिस्ट्री, खास करके modern history, कौन कौन सा अधिवेशन यूपी में हुआ है, उसमें कौन कौन सी प्रमुख बातें थीं जो अधिवेशन यूपी में हुए हैं, या फिर उनके अध्यक्ष कौन थे, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और का, काकोरी जो कांड था, काकोरी जो ट्रेन एक्शन था, उनसे रिलेटेड, चौरी चौरा जो कांड था उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ज्योग्राफी की बात करें तो यूपी का जो एरिया है वो कितना है, उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम कितना है, या फिर हमारे कौन कौन से जिले नेपाल से सटे हुए हैं, कौन से बिहार से सटे हैं, पूरी ज्योग्राफी जो है यूपी का मैप आपको याद होना चाहिए। पॉलिटी की बात करें तो कोई मुख्यमंत्री, उनकी विशेषता क्या है, कोई मुख्यमंत्री जो है वो प्रधानमंत्री बना है कि नहीं बना है, यूपी से कितने प्रधानमंत्री बने हैं, तो इस तरह से क्वेश्चन पॉलिटी में पूछे जाते हैं। और मेला की बात करें तो मेले से हमेशा क्वेश्चन आता है, मैचिंग में क्वेश्चन पूछा जाता है, या फिर निम्न में से कौन सा युग्म सत्य नहीं है, इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं मेले से। नदी से क्वेश्चन आता है, नदियों से कौन सी नदी जो है किसकी ट्रिब्यूटरी है, या फिर अगर यमुना में कौन सी नदी मिल रही है दक्षिण से, या फिर कौन सी मिल रही है उत्तर से, या फिर गंगा में कौन सी नदी जो गंगा में मिलने वाली नदियों का क्रम जो पूछ लिया जाता है, तो ये भी यूपी स्पेशल में आ जाता है। पक्षी विहार कौन कौन से हैं और वन्य जीव विहार, इनसे हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है और रामसर साइट से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये तीनों चीज़ें आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे ज्योग्राफी की, भूगोल की, तो इसमें एटलस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एटलस के बिना कुछ भी नहीं हो सकता इसमें। अगर एटलस आपके दिमाग में नहीं है तो ज्योग्राफी को भूल जाइए, बहुत से 50% क्वेश्चन आपके गलत हो जाएंगे। और इसके अलावा महेश बर्नवाल के लिए, महेश बर्नवाल आप ले सकते हैं, ये आप वर्ल्ड ज्योग्राफी के लिए ले सकते हैं, इंडियन ज्योग्राफी के लिए भी ले सकते हैं। और इसके अलावा इलेवेंथ ट्वेल्थ की जो एनसीईआरटी की बुक आती है, एनसीईआरटी की बुक इलेवेंथ ट्वेल्थ की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके इलेवेंथ की। अगर आप ट्वेल्थ की नहीं पढ़ पा रहे हैं तो इलेवेंथ वाली ही पढ़ लेते हैं, तो उसमें से भी कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ज्योग्राफी में, जो कि स्टेटमेंट वाइज होते हैं। तो ये यहाँ से आप कवर कर सकते हैं इलेवेंथ ट्वेल्थ की, जो कि आप बाकी के एग्जाम में भी ये काम करेगी। इसमें जो है आपको जो स्टडी करनी है, वर्ल्ड ज्योग्राफी की बात करें तो कॉन्टिनेंट वाइज स्टडी करनी है विद मैप। मैप के साथ आप एक कॉन्टिनेंट लेके चलिए, उसमें जो जो चीज़ें हैं, उसकी नदी, उसका झरना, उसका पहाड़ पठार जो भी है वहाँ पर, रेगिस्तान, सभी चीज़ें उसको मैप को अच्छे से देखिए कि कहाँ पे कौन सा कोस्टल रीजन में कौन कौन से कंट्री आ रहे हैं, इनकी राजधानी क्या है। तो एक कॉन्टिनेंट को लेकर एक दिन स्टडी करिए या फिर दो दिन उसमें लगाइए, पूरा कॉन्टिनेंट खत्म कर दीजिए। मतलब इस तरह से स्टडी करेंगे तो ज़्यादा आसानी होती है। नदियों के बारे में सभी चीज़ें पता होनी चाहिए, ये भी कॉन्टिनेंट वाइज कवर करिए। मरुस्थल भी कॉन्टिनेंट वाइज, झील भी, जलद्वीप, जल संधियाँ जो होती हैं, जल संधियों को मैप के माध्यम से कवर करिए। द्वीप जो हैं, जो बड़े बड़े महासागर में जो छोटे छोटे द्वीप होते हैं, वो द्वीप पे कब्जा किसका है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है काफ़ी कि द्वीप पे कब्जा किसका है, या फिर कोई द्वीप है वो अगर देश है, वो कोई देश भी है तो उसकी राजधानी पूछ ली जाती है। छोटे द्वीपों की या फिर जो कैरेबियन कंट्रीज जितने भी हैं, छोटे छोटे कंट्री हैं, उनकी राजधानी से क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। महासागरीय धाराओं से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन सी गर्म जलधारा है, कौन सी ठंडी जलधारा है, या फिर कौन से महाद्वीप की, कौन से महासागर की जलधारा है। नेक्स्ट बात करेंगे पर्वतों का क्रम। भारत में अगर बात की जाए तो भारत में पर्वतों का क्रम पूछा जाता है कि उत्तर से दक्षिण निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों को अरेंज करिए, तो ये क्रम पता होना चाहिए, ये भी मैप के माध्यम से ही होगा। भारत की जितनी भी चट्टानें हैं, जितनी भी जो पुरानी चट्टानें फिर नई चट्टानें, जैसे किस क्रम की चट्टानों में क्या चीज़ ज़्यादा पाया जाता है, कौन सी धातु ज़्यादा पाई जाती है, या फिर चूना किसमें ज़्यादा पाया जाता है, कोयला किसमें ज़्यादा पाया जाता है, तो ये सभी चीज़ें पूछी जाती हैं। जनगणना से कोई भी लेटेस्ट जनगणना 2011 वाली जनगणना ही पूछी जाएगी, हमेशा इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। बाकी काफ़ी दिन हो गया जनगणना को, इनसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाना चाहिए, फिर भी हमेशा पूछा जाता है, तो जनगणना अच्छे से पढ़ना है। नेक्स्ट बात करेंगे पॉलिटी की, तो पॉलिटी में केवल एक ही बुक लक्ष्मीकांत, इसके अलावा घटना चक्र से है और रिवीजन करना है, घटना चक्र से क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। जितनी बार भी मैं घटना चक्र की बात कर रही हूँ तो आपको जब पढ़ने के बाद उसके जो आंसर हैं वो बंद करके ही पढ़ने हैं। जैसे आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो आंसर को बंद कर लीजिए एक उंगली से, उसके बाद पढ़िए, तो दिमाग पर प्रेशर पड़ता है, तो चीज़ें जो हैं एग्जाम में भी वो चीज़ें हेल्प करती हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे संविधान निर्माण की प्रक्रिया पढ़नी है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन जिनसे पूछे जाते हैं। संविधान सभा में कितने लोग थे या फिर कितनी महिलाएं थीं, किनका क्या काम था, जो समितियां बनी थी उनमें समिति के अध्यक्ष कौन थे, उप समितियों के अध्यक्ष कौन थे, सभी जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, पहले तो एक से इक्यावन तक जितने अनुच्छेद हैं वो कवर करने हैं, जितने भाग हैं बाईस भाग वो कवर करने हैं, जितनी अनुसूचियां वो कवर करनी है, ये आप एक एक दिन लेके कर सकते हैं या फिर चिपका सकते हैं कहीं पे। और जो अनुच्छेद कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, और जैसे कि न्यायालय से संबंधित जो अनुच्छेद हैं या फिर विधेयकों से संबंधित जो अनुच्छेद हैं, जो कि अध्यादेश से संबंधित अनुच्छेद हैं, उनको कवर करना है। यहाँ पर अनुच्छेद से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर बार पूछे जाते हैं। और जो एक से इक्यावन है उसमें जितने भी खंड हैं, ए बी सी डी करके जो खंड होते हैं, खंडों से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो मूल कर्तव्य हैं, मूल कर्तव्य में जितने खंड दिए हुए हैं वो सभी कर्तव्य का नंबर आपको पता होना चाहिए, किस नंबर पे कौन सा कर्तव्य आता है। प्रमुख आयोग से क्वेश्चन, कौन से आयोग में कितने सदस्य होते हैं, कितने एक अध्यक्ष होता है, इसके अलावा कितने सदस्य होते हैं, ये सभी चीज़ें, कौन सा आयोग कब बना था, ये भी इंपॉर्टेंट है। न्याय प्रणाली में सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के बारे में सभी चीज़ें पता होना चाहिए आर्टिकल सहित। नेक्स्ट बात करेंगे, अभी जितना टाइम है इसमें आप बहुत सारी चीज़ें कवर कर सकते हैं। साइंस की बात करें तो साइंस में केवल लूसेंट से करना है, लूसेंट में जितना कुछ दिया है सब कुछ कवर करना है, उसी में से आपको फिजिक्स भी करनी है, उसी में से केमिस्ट्री, उसी में से बायोलॉजी भी करनी। सबसे ज़्यादा जो फोकस करना है बायोलॉजी में एक भी पॉइंट नहीं छूटना चाहिए, जितना भी लूसेंट में दिया हुआ है सब कुछ कवर होना चाहिए जो कि आपको बायोलॉजी में करना है। फिजिक्स में अगर केमिस्ट्री में थोड़ा बहुत छूट जाता है तो भी चलेगा, बायोलॉजी में जितना दिया है सब इंपॉर्टेंट है और सब क्वेश्चन पूछा जाता है हमेशा।
नेक्स्ट बात करेंगे इकोनॉमिक्स की। तो इकोनॉमिक्स में स्टैटिक वाला जो पार्ट है, जो हमेशा मतलब चेंज नहीं होता है, वो चीज़ें आप लूसेंट से कर सकते हैं। जैसे पुरानी कोई योजना है या फिर कोई नीति है, मौद्रिक नीतियाँ किस तरह से काम करती हैं, ये सब क्या होता है, जो टर्म्स होते हैं इकोनॉमिक्स के, वो क्या क्या होते हैं, कैसे उनको काउंट किया जाता है, ये सभी चीज़ें आप लूसेंट से कर सकते हैं। इसके अलावा करंट की जितनी भी चीज़ें आती हैं, जैसे इकोनॉमिक्स से रिलेटेड मौद्रिक नीति आती है, कृषि का डेटा आता है, वन रिपोर्ट आती है, कोई भी लेटेस्ट रिपोर्ट आती है, तो वो सभी हमें चीज़ें जो है इकोनॉमिक्स के अंतर्गत ही आ जाएंगी करंट में। इसके अलावा कोई इंटरनेशनल रिपोर्ट आई, उसमें भारत के बारे में क्या कहा गया है, भारत का किसी पर्टिकुलर अगर कृषि से संबंधित कोई चीज़ है या फिर कोई दूसरा भी कोई ऊर्जा से संबंधित बात है, उसमें भारत का कौन सा स्थान है, जो जो स्थान होते हैं वो ज़्यादा पूछे जाते हैं कि कौन सा स्थान है भारत का किसी पर्टिकुलर रिपोर्ट में। तो ये चीज़ें अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ये आपका करंट में भी आ जाएगा, इकोनॉमिक्स के अंतर्गत भी आ जाएगा। इसके अलावा आप चाहें तो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, किसी भी कहीं से भी ज्वाइन कर सकते हैं, या Breaktime Classes की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहें तो कर सकते हैं, जिसमें 50 क्वेश्चन की टेस्ट सीरीज दी जाती है। कि 50 क्वेश्चन इसलिए रखे गए हैं क्योंकि इसकी आंसर की काफ़ी लंबी हो जाती है, एक्सप्लेन्ड आंसर की पूरा अच्छे से कोई एक क्वेश्चन दिया गया तो आपका सभी चीज़ कवर हो जाए, दोबारा से वो क्वेश्चन आए तो उसमें से गलती ना हो, उस तरह का क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो इसलिए एक्सप्लेन्ड आंसर किया फिफ्टी क्वेश्चन का ये टेस्ट होगा। एवरी संडे ये टेस्ट होता है सुबह साढ़े नौ बजे, जब आपका पेपर होता है UPPCS का, उसी टाइम पर साढ़े नौ बजे आपको ये टेस्ट भेजा जाता है और शाम को उसी दिन जो है इसकी आंसर की आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। जितने भी इंपॉर्टेंट हैंड रिटन नोट्स होते हैं जो UPPCS के लिए इंपॉर्टेंट है, सभी नोट्स आपको इसमें दे दिए जाएंगे। और ये जो नोट्स मैंने अभी जितना पिछला चीज़ें बताई, लगभग चीज़ें उन्हीं नोट्स में आपकी कवर हो जाएंगी, जितनी चीज़ें मैंने पिछली कवर की हैं जो आपको पढ़ना है। इंपॉर्टेंट क्विजेज भी इसमें प्रोवाइड किए जाएंगे। ये क्विजेज कुछ सरल क्विजेज होंगे, ये वाला जो क्वेश्चन होगा टेस्ट सीरीज वाला ये टफ होगा, क्विजेज हो सकता है थोड़ा इजी रख दिए जाएं, तो इससे जो है अगर इजी क्वेश्चन आ रहा है या टफ क्वेश्चन आ रहा है, कुछ भी गलत ना हो, इसलिए क्विजेज वगैरह भी डेली बेसिस पे करा दिए जाएंगे। फीस इसकी वही पुरानी 500 है जो पिछली बार UPPCS की थी, RO/ARO की थी 500, वही 500 फीस है। whatsapp नंबर है 7355459135, इस पर जो है आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, whatsapp कर सकते हैं, जिसमें आप सभी चीज़ें पूछ सकते हैं, डिटेल में आपको पीडीएफ सेंड कर दिया जाएगा जिससे आप ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। और ये जो 500 है आपको गूगल पे, फ़ोन पे या फिर पेटीएम किसी के माध्यम से भी पे कर सकते हैं, जिसके बाद आपको स्क्रीनशॉट वगैरह भेजना होगा जो कि आप whatsapp करके पूछ सकते हैं उनसे, और आपको एक पीडीएफ दे दिया जाएगा, उसी के माध्यम से आप जानकारी ले सकते हैं किस तरह से ज्वाइन करना है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much watching Breaktime Classes.